सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे भी IRCON इंटरनेशनल लिमिटेड। बजट से पहले और बजट के लिए एक बेस्ट पिक है ये। मैंने आपको हमारी प्रीवियस वीडियो में बोला था एनबीसीसी, और इसका मैंने दो का एग्जाम्पल दिया था। एनबीसीसी में ऑलरेडी 2 दिन हो गए भी ज़बरदस्त एक्शन है, और IRCON इंटरनेशनल ये एक ज़बरदस्त एक्शन के मोड में है। तो इसलिए IRCON और IRCON जब 70 के आसपास था भी I think, ठीक है, 270, तो 270 के ऊपर, और वो स्टॉक था भी हमारा 165 इस रेंज में था, ठीक है। तो ये दोनों स्टॉक इस लेवल के ऊपर मैंने बेस्ट पिक बताया था, और जो भाई टेलीग्राम से जुड़े उन्हें तो पता भी है। तो टेलीग्राम से आप लोग भी ज्वाइन हो सकते हो, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, लिंक से ही ज्वाइन होना है। तो चलिए भी आप देख लेते हैं, IRCON को लेकर एक बड़ी खुशखबरी आई अभी, और ये खुशखबरी अभी अभी हमें देखने को मिली, जिसका इम्पैक्ट कल सुबह मार्केट ओपनिंग के टाइम हमें स्टॉक के ऊपर होते हुए नजर आएगा। तो चलिए देखते हैं, 280 के आसपास स्टॉक की रही है क्लोजिंग, 1 करोड़ 24 लाख के आसपास वॉल्यूम। सारे स्टॉक भाग रहे हैं पीएसयू सभी, डिफेंस तो बस पूछो ही मत, लेकिन रेलवे पीएसयूज में कुछ खास मोमेंटम नहीं बना है। तो अब तैयारी रेलवे की है, बजट से पहले एक जबरदस्त एक्शन देखने को मिलेगा, और बजट में काफ़ी अच्छा कैपेक्स इनको मिलने की संभावना है, और इस कंडीशन में इन शेयरों में पक्का रैली बनेगी। तो मौके हैं, जो स्टॉक अच्छी खासी गिरावट में है, IRFC और IRCON, इन दोनों के ऊपर फोकस कीजिए, ठीक है। साथ में RVNL है उसके ऊपर भी। तो चलिए अब देख लेते हैं भी सबसे पहले खबर क्या आई है आखिरकार। तो यहाँ पर देखो भी कंपनी ने अभी अभी ये नोटिस पब्लिश किया है NSE और BSE की साइट पर, आप लोग वहाँ पर जाकर चेकआउट कर सकते हो। और कंपनी ने यहाँ पर क्या बताया अभी, रेगुलेशंस, रूल एंड रेगुलेशंस का इन्होंने पालन किया, और कंपनी ने बताया कि इसको जो अभी लेटर ऑफ अवार्ड मिला है, ठीक है। ज्वाइंट वेंचर जो है IRCON और पारस, ठीक है, इनकी जो ज्वाइंट वेंचर कंपनी है, इनको जो अभी अवार्ड मिला है, लेटर ऑफ अवार्ड मिला है किससे, RVNL से। जी हाँ, रेल विकास निगम लिमिटेड ने इनको एक काम दिया है। तो काम कैसा चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको जो है अभी थोड़ी बहुत डिटेल में जानकारी देखने को मिल जाएगी। रेल विकास निगम लिमिटेड से कंपनी को काम मिला है, design, supply, installation, testing and commissioning of board dug ballast track, आप लोग supply of ballast and installation of track, तो ये कंपनी को जो अभी काम मिला है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा आप लोग देखोगे ये जो कॉन्ट्रैक्ट वगैरह कितने का है, ये 42 मंथ में कंपनी को कंप्लीट करना है, और लगभग 750 करोड़ 82 लाख और 79,068 रुपये का ये ऑर्डर है टोटल, ठीक है। तो ये कंपनी की तरफ से एक बड़ी अपडेट साझा की गई है, और इस अपडेट के बाद आप लोग देखोगे हमें स्टॉक में एक ज़बरदस्त एक्शन देखने को मिल सकता है। तो जॉइंट वेंचर कंपनियां 3 हैं, IRCON इंटरनेशनल, पारस और PCM। ये PCM भी है भाई, ठीक है, PCM भी कंपनी है, तीनों कंपनियों का जॉइंट वेंचर है। 60% जो हिस्सा है IRCON का सबसे बड़ा, उसके बाद पारस का 25% और PCM का लगभग 15%। तो ये इनकी हिस्सेदारी रहने वाली है इस ऑर्डर के अंदर। तो काफ़ी बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला है, इंपैक्ट कल के दिन बिल्कुल पॉजिटिव। तो चलिए देख लेते हैं अब इसका डाटा और चार्ट। तो यहाँ पर देखो अभी IRCON का जो डाटा देखने को मिला है 276 प्रीवियस क्लोजिंग, 278 पर ओपन और 284 84 तक ऊपर में भी गया भैया, 277 के आसपास नीचे में क्लोजिंग आई है 280 के आसपास। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर 11,000 क्वांटिटी का एक बाय ऑर्डर है और डिलीवरी पोजीशन की बात करें तो काफ़ी अच्छी है भाई 34% के आसपास। तो चलिए अब देख लेते हैं इसका चार्ट। तो यहाँ पर देखो स्टॉक में वैसे तो एक स्ट्रांगली अप ट्रेंड में शेयर है, बीच बीच में स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव हमें देखने को मिले हैं, ठीक है। और अभी के टाइम जो शेयर वो बिल्कुल एक्शन में हमें दिखाई देगा। अभी 4 जुलाई को स्टॉक में काफ़ी, 4 जून को काफ़ी बड़ा फॉल हुआ था, उसके बाद स्टॉक काफ़ी अच्छे एक्शन में हमें अभी के टाइम दिखाई दे रहा है और स्टॉक अब ऊपर में काफ़ी अच्छे मूव में हमें जो अभी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से जो इसका ब्रेकआउट लेवल रहेगा, फिर पहला टारगेट रहेगा हमारा 298 के आसपास का रहेगा अभी। और नीचे में सपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो हमारा जो सपोर्ट रहेगा करंट प्राइस के ऊपर वो रहेगा लगभग, जिसको रिस्क ज़्यादा नहीं लेना, 265 का, ठीक है। और उसके बाद जो नीचे में अगला सपोर्ट रहेगा हमारा वो रहेगा लगभग 238 के आसपास का। तो ये दो सपोर्ट है, इनके ऊपर फोकस करना है। और टारगेट ऊपर में आपको 300 प्लस के इसमें आते हुए नजर आएंगे। 325 का पहला टारगेट और दूसरा रहेगा हमारा भी 350। ये हमें बजट और रिजल्ट के आसपास देखने को मिल सकते हैं। तो मौके हैं स्टॉक में, आगे आपकी मर्जी भी बाय होल्ड सेल ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। Thank you for watching the video.